पूर्णी सांसद और पूर्मुख्यमंत्री तीरत सिंग रावत ने चौबट्रा खाल विधान सभा से बीजेपी पृत्याशी सत्पाल महाराज के समर्थर में डोर टो डोर जनसम पर किया तीरत सिंग रावत ने चौबट्रा शेत में शुराब की नदिया बहाने के तियारी में है जबकि भारती जनता पार्टी ने एक राष्ट संत एवं आध्यात्मिक गुरू को अपना प्रत्याशी बनाया है जिनकी सोच हमेशा उत्राखंड के विकास एवं सम्व्रध्धी की रही है इस परकार का भिकास होना चाहिए उसको इस नौजवान में ही उसको शमाप्त करना चाहते है यह तै करना और मैं सकता हूं कि मात्र शक्ती पुर्जोर तरीके से इसका विरोध करती है बलकि नौजवान भी करते हैं हमारे नागरिगण भी करते हैं कि इस परकार की चाया भी वो सराव या नहीं हम कह सकतें कि हमारा पहाड का नोजवान कुछ नहीं होगा तो फोज में जाएगा अब दुर्भाग यह है पहले वो सारीरिक परिसर्म करते हुए तुरंट सेना में जाता था आज युग्यता तो है लेकिन सराव के कारण वो सोव मिटर रणंवे में पीछे रह जाता है नसा इससे बचाने का काम करना है तो यह हमको परह करनी है कि सामने वो लोग है और एक तरब यह लोग हैं तो पहचान करना तो इतना कहती है चोड़त अरि को मौतदान होगा महादान होगा कन्यादान से भी बढ़कर हुआ क्योंकि भवश्य हमारा उसी में है विकास तो इसलिए कोई अगल बगल न छूटे परवार का न छूटे चाया बर्फ पड़े बारी सो जड़ी लग जाए तब भी पहला काम सुबह नास्ता करते बहुत डाल करके आना कमल के बटन को दबाना महाराज जी को फिर अपना परतिन तो दे करके और फिर आपके विकास को कर सके निशित है कि मैं सोकता हूं कि महाराज जी जैसा व्यक्तिक्त्वा और जिस पर का मैंने का देशर दुनिया के अंदर भी अपना प्रोच नाध्यत में कर सांस्कृति को लेकर बढ़ रहे हैं औ आपको विकास के जूड़ें इतना ही कहते हुए आप सब लोग का धन्यवाद जैहें नौशकार वहीं बीजेपी के चौबट्राखाल प्रत्याश्री सत्पाल महाराज ने अपने विधास कारियों के बारे में जनता को बताया सत्पाल महाराज ने कहा कि डबल इंजन की सरकार के कारण ही आज उत्राखंड सहित हमारे शेत्र का विकास संबह हो पाया है सत्पाल महाराज ने कहा कि हमारे उत्राखंड को संसकार भूमी बनाना है ताकि लोग देव भूमी में आकर यहां से संसकार लेकर जाएं यदि हम ऐसा करने में सफल रहे तो ये हमारे लिए एक बड़ी उपलब दियोगी M.I. News के लिए रिपोर्ट